अस्सलाम वालेकुम। आज की टेस्टी रेसिपी dal khichdi जो कि बड़ों को भी काफ़ी पसंद आती है तो बच्चों को क्यों दूर रखा जाए? तो चलिए शुरू करते हैं dal khichdi, जिसके लिए आपको लेना है दो चम्मच चावल, एक चम्मच मसूर दाल और मूंग दाल। इन सबको आप तीन से चार बार अच्छे से धो लीजिए, फिर एक घंटे के लिए इसे भिगा दीजिए। फिर एक प्रेशर कुकर में आप ये सारी चीज़ को एक साथ डालिए डालिए साथ में थोड़ा सा लहसुन, टमाटर, उसमें प्याज डालिए और फिर थोड़ी सी कोतमीर डाल लीजिए। अब सीजनिंग के लिए आप डालिए इसके अंदर छोटा सी टीस्पून हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर। इससे टेस्ट एनहांस होगा, फ्लेवर आएँगे तो इंशाल्लाह बच्चे इसे खाएँगे। फिर तीन से चार वेसल आने दीजिए ताकि अच्छे से गल जाए। अब यहाँ पर हमारे चावल, दाल सब सब अच्छे से गल चुके हैं। अब अपने बेबी के कंफर्ट के हिसाब से मैं आपको दोनों चीज़ बता दी हूँ कि आप अपने बेबी के कंफर्ट के हिसाब से आपको कैसा बेहतर है वो करिए। या तो इसे ब्लेंडर में प्यूरी बनाइए या तो फिर इसे अच्छे से मैश करिए। मैश करते वक्त ध्यान दीजिए क्योंकि उसमें कोतमीर और टमाटर के पत्ते हैं, अगर गले में अटक जाएगा तो बच्चे को इरिटेशन होता है। तो अच्छे से मैश करिए। और मैंने आपको फाइनल टच प्यूरी का बताया है। तो ये देखिए, ये मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है और फिर एक बोल में निकालने के बाद एक चम्मच घी में ज़ीरे का तड़का दिया है और इसे मिक्स किया है। ये जो खिचड़ी होती है ये अपने आप में ही एक बहुत ही बेहतरीन और कंप्लीट मील होता है। ये न्यूट्रिशन से भरपूर होता है, तो कोशिश करिए कि हफ़्ते में एक बार तो इसे अपने बेबी के डाइट में ज़रूर इंक्लूड करिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। Thanks for watching, bye, अल्लाह हाफ़िज़।